उत्तराखंड की SDRF टीम राज्य में तो जीवन दयनी का कार्य करती है, साथ ही अब राज्य की SDRF टीम अन्य राज्यों में भी रेस्क्यू के लिए बुलाई जाती है। हाल ही में आंध्र प्रदेश की देवीपट्टन इलाके में 15 सितंबर को सैलानियों से भरी नौका गोदावरी में पलट गई थी। नाव में नौ चालक दल समेत 60 लोग सवार थे, जो नाव पलटने से नदी में डूब गए थे। इसी दुर्घटना में रेस्क्यू के लिए बीती 15 सितंबर को उत्तराखंड की SDRF टीम को रेस्क्यू के लिए बुलाया गया था, जहां पुलिस की NDRF की टीम के साथ मिलकर SDRF की टीम ने सर्च ऑपरेशन चलाया और 18 से अधिक शव बरामद किए। अन्य लापता लोगों की तलाश की जा रही है। SDRF आईजी संजय गुंजयाल ने बताया कि हमारे राज्य में आए दिन प्राकृतिक आपदा आती रहती है, जिससे निपटने के लिए टीम को तैयार किया गया है, जिससे वो विकट परिस्थिति से निपटने के लिए तैयार हों। साथ ही टीम के पास कई आधुनिक उपकरण जैसे सोनार सिस्टम और अंडर वाटर ड्रोन है, जो रेस्क्यू करने में काफी मदद करता है।
गोदावरी नदी में जो एक एक्सीडेंट हुआ था उसमें SDRF की जो गोताखोर टीम है और विशेषकर जो हमारे पास लेटेस्ट इक्विपमेंट है उसकी डिमांड आई थी। हमारी एक पूरी टीम SDRF की वहाँ आंध्र प्रदेश पहुँच गई है और परसों यहाँ से मूव किए थे और कल जो जॉइंट ऑपरेशन हुआ उसमें 18 डेड बॉडीज़ जो है रिकवर करने में सफलता प्राप्त की है और इसमें एक्टिवली SDRF इन्वॉल्व है और SDRF के पास जो साइड स्कैन सोनार है जिसमें कि बिना डाइविंग के गोताखोर को बिना पानी में उतरे हुए ही आप ऊपर से देख सकते हैं और साथ में अंडर वाटर ड्रोन है जिसका भी वहाँ पर प्रयोग। देखिए, उत्तराखंड में धीरे धीरे हम लोगों ने जहाँ हाई एल्टीट्यूड के क्षेत्र में हम लोग की एक जो है high altitude search and rescue mountain की टीम है, वैसे ही जहाँ पर उत्तराखंड में जो हमारे रनिंग वाटर है या लेक्स है वहाँ पर कई बार ऐसे ऐसे डिजास्टर या फिर सर्च एंड रेस्क्यू को हमें कंडक्ट करना होता है, तो उसके लिहाज से हम लोगों ने ट्रेनिंग भी दी है और लेटेस्ट इक्विपमेंट भी प्रोवाइड किए हैं। यही रीज़न है कि SDRF की जो ये टीम है इसकी भी डिमांड अन्य राज्यों से आती है।
सर क्या मानते हैं, जैसे देवदूत के नाम से SDRF को यहाँ जानते हैं, तो वो बाहर भी उनकी सेवा दूसरे स्टेट भी ले रहे हैं तो।
देखिए, जो SDRF यद्यपि उत्तराखंड के परिस्थितियों और भौगोलिक परिस्थितियों और यहाँ की चुनौती और यहाँ के जो डिजास्टर के लिहाज से तैयार की गई है, लेकिन पूरे देश में जहाँ पर भी इसकी डिमांड रहती है और अगर अगर वहाँ से कॉल आता है तो हम लोग बाकी राज्यों में भी भेजते हैं।
तो देखा आपने किस तरह राज्य की SDRF टीम ने सिर्फ राज्य ही नहीं बल्कि दूसरे राज्यों के लिए भी जीवनदायिनी बनकर काम किया। आपको बता दें कि 2013 के केदार आपदा के बाद से राज्य में SDRF टीम का गठन हुआ था, ताकि वो हर तरह की प्राकृतिक आपदा से निपटने के लिए तैयार रहे। यही वजह है कि आज ये टीम दूसरे राज्यों में भी डिमांडिंग हो गई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Dehradun से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।